वे बाबरी मामले में पक्षकार अक्बाल अंसारी का कहना है कि हिंदू शौरे दिवस मनाते हैं और मुस्लिम यौमेगम का कारिक्रम करते हैं ये 26 सालों से परंपरा चदी आ रही है अक्बाल अंसारी ने कहा है कि कानून के दारे में रहकर यौमेगम कारिक्रम का यूजिन हो युपी में सहारनपूर के देव बन्दि उलिमाऊंने मुस्लमान तो पूरे हिंदोस्तान में छुह circus passion की जिए का सब्सक्राइए नहीं होगा तो विकास भी होगा यूपी में सहारनपूर के देवबंदी उले माओं ने मुसल्मानों से शांती बनाए रखने की अपील की है तो वहीं रामलला मंदिर के पुजारी महन सतीं दुरिदास का कहना है कि इस दिन ना तो शौरी दिवस मनाना चाहिए और ना ही गाम विक में शांती ववस्ता पर कोई असर आए एहतजाच करें पुर अमन तरीके से करें कानून के दाएरे में करें और अल्ला से दुआ करें कि जो चीज हम लोगों से च्छीनी गई थी अल्ला रबुला आलमीन वा दुबारा हमें आता फर्माए बहुत से लोग यह में सियाह मनाते हैं तो कुछ लोग यह में फता मनाते हैं तमाम इंदोस्तानी कावम के नाम यह पैगाम है कि वो अमन और अमान को और मुल्क की तरकी के लिए कोशिश करें और इनसानियत की तरकी के लिए कोशिश करें और हर उस बात से परहेश करें जिस से इनसान को नुक्सान यह दोनों की आउसकता नहीं है, बलकि चाहिए था कि संभावना की और सद्भावना की दिवस्मना में कि हम लोग दोनों प्रकार के आईसी कोई घटना ने बीच में हो, कि हिंदू और मुस्लमान के बीच में कोई धरार पैदा हो, ऐसा एक रास्ता निकालना चाहिए हिंदू मुस्लमान को, अब वो सौर दिवस्मना करके मुस्लमानों को कुरोधित करें मलब और यू गम दिवस्मना करके करें तो दोनों दिवस्मनाना गलत है